नमस्कार दोस्तों, आज बात करने वाला हूं gst के दो नए नोटिस के बारे में जो अब GSt portal पे लाइव हो गया है। ये ऐसे नोटिस हैं जो सिस्टम जनरेटेड है। मैं आपको दिखाता हूं। सर्विस में आओगे, रिटर्न में आओगे और Return compliances में आओगे तो देख सकते हैं ये दो तरह के नोटिस है, DRC01B और DRC01C। ये नोटिस सिस्टम बेस होगा, इसमें आपको जो डिफरेंसेस होंगे उसके बेसिस पे नोटिस आएगा। चलिए समझेंगे बहुत कुछ डिटेल में कि क्या है DRC01B और DRC01C। उससे पहले बताना चाहूँगा, जो भी भाई बंधु मेरे चैनल पे पहली बार है, इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन पे भी क्लिक कर लीजिए ताकि इस तरह का कंटेंट आपको मिलता रहे। तो सबसे पहला नोटिस आता है लायबिलिटी मिसमैच, जिसको DRC01B बोलते हैं। व्यू पे जाओगे, व्यू पे जाने के बाद जो भी नोटिस इशू हुआ होगा आपको यहाँ पे उसका रेफरेंस नंबर दिखेगा, डेट वगैरह दिखेगी। ठीक है, रिटर्न पीरियड के बेसिस पे भी आप सेलेक्ट कर सकते हो कि इस पीरियड के अंदर आपको कौन सा नोटिस आया है या नहीं आया है। सर्च पे जाके आपको दिख जाएगा। अभी कोई नोटिस इशू नहीं हुआ, नया ही है तो यहाँ पे मेरे पास कोई रिकॉर्ड नहीं दिखा रहा। स्टेटस में जाके देख सकते हो कि पेंडिंग कौन सा है और कंप्लीट कौन सा है। ठीक है, ये तो यहाँ पे functionality की बात कर रहे हैं कि कैसे इसका यूज़ करना है। पहले समझते हैं कि DRC01B होता क्या है और रिप्लाई कैसे दिया जाएगा। सो DRC01B जो है ये नोटिस सिस्टम बेस होगा। जब भी आप अपनी GSTR-1 और GSTR-3B file करोगे उसके बेसिस पे ये नोटिस बनेगा। उसमें जो डिफरेंसेस आएंगे उसके बेसिस पे ये आपको नोटिस दिखेगा। taxpayer जो अपनी रिटर्न क्वार्टरली भर रहे हैं, क्वार्टरली बेसिस पे ये जनरेट होगा, और जो मंथली भर रहे हैं मंथली बेसिस पे जनरेट होगा। बेसिकली जब भी थ्री बी और आर वन का डिफरेंस आएगा तो ये नोटिस जनरेट हो जाएगा। अगर क्वार्टरली वाले में डिफरेंस आया तो क्वार्टरली बेसिस पे जनरेट होगा, मंथली वाले में डिफरेंस आया तो मंथली बेसिस पे जनरेट हो जाएगा ये नोटिस। ठीक है, इसका सेम मैंने आपको बताया, Return compliances में जाके DRC01B में जाना है, व्यू पे क्लिक करोगे तो इस प्रकार से रेफरेंस नंबर दिखेगा। रेफरेंस नंबर को सर्च करोगे और फाइनेंशियल ईयर वगैरह डाल के सर्च कर सकते हो, फाइनेंशियल ईयर के रिटर्न पीरियड के अकॉर्डिंग स्टेटस भी देख सकते हो। सो, जो नोटिस होगा DRC01B का वो इस प्रकार से होगा। वो बता देगा देखो कि लाइबिलिटी में जो आपने डिक्लेयर करी अपनी लाइबिलिटी और, अ, GSTR-1 में जो डिक्लेयर करी अपनी लाइबिलिटी और थ्री बी में जो लाइबिलिटी डिक्लेयर करी वो ये आ गया, उसके बीच जो डिफरेंस है वो ये आया। जैसे एग्जांपल के लिए 50 लाख रुपये आपने IGST में दिखाया और थ्री बी में दिखाया 25 लाख रुपये, ठीक है, और सेस में दिखाया 10 लाख रुपये और थ्री बी में दिखाया 5 लाख रुपये। तो जो 5 लाख का सेस में फ़र्क और IGST में 25 लाख का फ़र्क आ गया, टोटल 30 लाख का फ़र्क आ गया। तो उसके बेसिस पे ये नोटिस आएगा। ठीक है, पार्ट ए में डिफरेंसेस दिखाएगा कि भैया ये डिफरेंस है, और इसके नीचे ही Part B आता है जहाँ पे आपको इसका रिप्लाई देना पड़ेगा कि ये जो डिफरेंस है वो किस वजह से बना है, ठीक है, इसका रीज़न क्या है। तो आपको यहाँ पे ऑप्शन दिखेंगे, देख सकते हैं बहुत सारे ऑप्शन है। पहला कि एक्सेस liability पे कर दिया था आपने पहले थ्री बी के अंदर, मतलब जो पहले थ्री बी फाइल करी उसमें ऑलरेडी आपने एक्सेस liability पे कर दिया, उसकी वजह से डिफरेंस है ये। या फिर आर वन जो आपने भरी है वो इनकरेक्ट भर दिया, गलत भर दिया, ज़्यादा टैक्स दिखा दिया, जबकि एक्चुअल में जो इनवॉइस है उसके बेसिस पे टैक्स उतना नहीं है, ठीक है, तो वो ऑप्शन दोगे। साथ में अगर आप अमेंड कर रहे हो उसको तो अमेंड की डिटेल भी डाल दोगे कि मैंने इस मंथ में अमेंड किया है। मिस्टेक कर दिया आपने रिपोर्टिंग करने में, एडवांस रिसीव या एडवांस एडजस्टेड उसके वजह से है, या कोई एनी अदर रीज़न है उसके वजह से, अपना रीज़न एक्सप्लेन करके यहाँ पे आप इसको फाइल करेंगे, ठीक है। सेव पे क्लिक करके फाइल करना होगा आपको D R C zero one B का Part B. तो बेसिकली ये जो है नोटिस वो डिफरेंस के बेसिस पे, आपकी liability के डिफरेंस के बेसिस पे होगा। पार्ट ए ऐसे दिखेगा, पार्ट ए को डाउनलोड करना चाहो डाउनलोड वाले बटन पे क्लिक करोगे, इस प्रकार से पार्ट ए डाउनलोड हो जाएगा आपका, ठीक है। अपना रीज़न जो भी बनता है जेन्युइन रीज़न देके आप इस, इसके रिप्लाई को दे सकते हैं, ठीक है, D R C zero one B को। सो जैसे ही आप रिप्लाई दे देंगे, जब आप स्टेटस में जाएंगे और कंप्लीटेड में चेक करेंगे स्टेटस, तो जो भी नोटिस आया होगा आपको देखो यहाँ पे स्टेटस दिख जाएगा, भैया ये कंप्लीट हो गया, इसका मैंने जो डिफरेंस है उसका मैंने रीज़न दे दिया कि भैया ये डिफरेंस है। और सुनो, अगर आपने इसका रिप्लाई नहीं दिया तो क्या होगा, रिप्लाई नहीं दिया तो आप नेक्स्ट मंथ की GST और उनको फाइल ही नहीं कर पाओगे, वो आपको रिस्ट्रिक्शन लगा देगा। मतलब अगर कोई डिफरेंस बनता है तो आपको रिप्लाई देना पड़ेगा, अगर रिप्लाई नहीं दोगे तो आप उस मंथ की GST और उनको फाइल नहीं कर पाओगे। तो डिफरेंस आएगा तो ये आपको देना पड़ेगा। और ये सिस्टम बेसिस है, इसमें किसी भी ऑफिसर की इन्वॉल्वमेंट नहीं होगी। सिस्टम बेस आपका ये नोटिस होगा और सिस्टम बेस आप रिप्लाई देंगे, नहीं दोगे रिप्लाई तो आप आर वन फाइल नहीं कर सकते, ठीक है। ये तो बात थी D R C zero one B के बारे में। अब समझते हैं D R C zero one C क्या है। ये जो नोटिस है ये ITC mismatch के बेसिस पे है। जब आपके G S T R two B और G S T R three B के अंदर ITC का डिफरेंस होगा, उसके वजह से ये नोटिस जनरेट होगा। ये भी सिस्टम बेस है, आपको इसका भी रिप्लाई देना होगा। इसका रिप्लाई नहीं दोगे तो आप थ्री बी और आर वन फाइल नहीं कर सकते। इसके लिए गवर्नमेंट ने एडवाइजरी जारी करी है। देखो एडवाइजरी बताया है कि D R C zero one C का जो नोटिस है वो ITC के मिसमैच के बेसिस पे होगा। जो I T C two B में अवेलेबल है और जो ITC आपने थ्री बी में क्लेम किया उसके बेसिस पे है। सो taxpayer को जब उनके थ्री बी और टू बी के ITC का मिसमैच होगा तो ये D R C zero one C का ITC जो नोटिस है वो जनरेट होगा पोर्टल पे, GST portal पे। ऐसे में taxpayer को देखना होगा कि जो, जो थ्री बी में ITC claim, claim किया और जो टू बी में ITC आ रहा है उसके बीच क्या डिफरेंस है। हो सकता है कि आपने आरसीएम का इनपुट दिखाया हो और आरसीएम का इनपुट टू बी में नहीं आ रहा है। हालांकि आरसीएम का input table three point one D में आप क्लेम करते हो, पे करते हो, फिर क्लेम करते हो नीचे टेबल फोर में।
ठीक है, इंपोर्ट ऑफ गुड्स का हो सकता है या कोई और अदर आईटीसी हो सकता है कि पिछले टू बी में आया था उसको क्लेम नहीं किया, अभी क्लेम कर रहे हैं, तो वो प्रॉपर आपको रीज़न देना पड़ेगा। इसके DRC01C Part B में रिप्लाई जाएगा, जैसे कि मैंने अभी बताया DRC01B के पार्ट बी में जाता है, इसी प्रकार से DRC01C के पार्ट बी में आपको रिप्लाई देना होगा। अगर रिप्लाई नहीं दोगे तो क्या होगा, सेम यहाँ पे बोल रहे हैं कि आप नेक्स्ट मंथ की GSTR-1 या IFF को फाइल नहीं कर पाओगे, तो ये रिस्ट्रिक्शन लगा देगा। तो समझ गए दोस्तों DRC01C और DRC01B क्या है। बाकी जैसे ये नोटिस लाइव हो जाता है, नोटिस जनरेट होता है, तो मैं आपको रिप्लाई देना भी बताऊंगा कि कैसे रिप्लाई दिया जाता है। तो दोस्तों ये था एक कमाल का कंटेंट जो मैं आपके सामने लेकर आया। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।